सो हेलो दोस्तों, आपका मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Gulf Academy YouTube channel पे। तो साथियों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में दोस्तों, यदि आप Malta भी जाने के बारे में सोच रहे हो या Malta का आपका वीज़ा के बारे में सोच रहे हो कि वहाँ पे जाके आप काम करोगे, तो Malta थोड़ी अब महंगी होने वाली है। महंगा होने के साथ साथ थोड़ी मुश्किलें भी अब बढ़ने वाली है, क्योंकि आए दिन Malta गवर्नमेंट की तरफ से नए नियम, नए नए नियम, नए नए रूल रेगुलेशन हमेशा लाते रहती है। तो Malta की तरफ से दोस्तों एक और वहाँ पे न्यू अपडेट निकल कर आ रही है। तो क्या वो अपडेट है मैं आपको पूरे डिटेल के साथ बनाऊंगा, और अब क्यों महंगा होने वाला है वो भी मैं आपको बताऊंगा, और मुश्किल क्यों होने वाला है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू कर लेते हैं दोस्तों, जान लेते हैं कि आज की अपडेट क्या आ रही है Malta से। तो साथियों, Malta की तरफ से ये, ये गवर्नमेंट की तरफ से, हुकूमत की तरफ से ये अनाउंसमेंट किया गया है कि Malta भी जो भी आना चाहते, तो पहले क्या होता था, यदि कोविड कोरोना वायरस आने के बाद बस लोगों को वैक्सीन दी जा, यदि जो लोग वैक्सीनेटेड है तो उन लोगों को किसी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होता था, वैक्सीनेटेड है तो वो लोग आ सकते हैं, बस अप्रूव्ड वैक्सीन होना चाहिए लगा हुआ। पर Malta गवर्नमेंट की तरफ से यदि अब नया नियम ये जा-, जारी कर दिया गया है कि आपको दोस्तों वहाँ पे आपका एक्सरे आपका जो होगा one year from date of application, यानी एक्सरे जो आपका जांच किया जाएगा वो एक जो डेट ऑफ एप्लीकेशन जब आपने अप्लाई किया है तो उसका एक साल के भीतर का आपका पास होना चाहिए। और जो ब्लड जांच जो होगा दोस्तों वो दो साल के भीतर का जब एप्लीकेशन आपने डाला तब तक का आपका होना चाहिए। ये तो हो गई दोस्तों कॉमन सी बात, मतलब छोटी मोटी बात। अब साथियों एक सितंबर से ये लागू कर दिया गया है कि जो भी हम Malta आना चाहते तो ये ये वैक्सीन आप लेकर आओगे तभी आपको आने की अनुमति मिलेगी, जैसे कि मीजलेस। अब दोस्तों ये मीजलेस वैक्सीन एक तरह का हेल्थ केयर प्रोफेशनल वैक्सीन ये भी है। दूसरा है पोलियो, पोलियो वैक्सीन जब तक आपने नहीं लिया है तब तक आपको आने की अनुमति नहीं होगी। तीसरा है दोस्तों हेपेटाइटिस बी, ये भी वैक्सीन आपको लेके ही आना ही पड़ेगा, तभी आप तभी आप Malta आ सकोगे। पहले दोस्तों ये सब चीज़ों की ज़रूरत ज़्यादा नहीं होती थी, ज़्यादा लोगों से ये सब चीज़ें नहीं मांगी जाती थी, पर अब ये सब चीज़ों को मा-, मांगा जा रहा है। अब दोस्तों जाहिर सी बात है ये तीनों जांच यदि रिपोर्ट लेके आते हो, वैक्सीन का आप लेके आते हो, तो जाहिर सी बात है कि इसके लिए आपको पैसे देने पड़ेंगे, और जाहिर सी बात है तो अब, अब जाना थोड़ा महंगा होगा और मुश्किल भी होगा, क्योंकि जब तक आप ये वैक्सीन को नहीं लेते हैं तब तक आपको आने की अनुमति नहीं होगी, और वैक्सीन लेते हो थोड़ा ये महंगा पड़ने वाला है। तो जो भाई लोग भी अभी Malta आने के बारे में सोच रहे तो आप लोग की थोड़ी ये बुरी खबर है, ये तीनों वैक्सीन आपको लेके ही आना पड़ेगा तभी आप Malta आ सकते हो। तो ये छोटी सी एक अपडेट थी, जो जानकारी थी Malta के बारे में जो मैंने आप तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।